सभी को जोहार। आज फिर से हम लोग देखेंगे वो जो हम लोग का RAILWAY आरआरबी एग्जाम के जो प्रीवियस ईयर पेपर्स थे, यानी कि क्वेश्चंस हैं, उनके जो सीरीज हमारा चल रहा था उस सीरीज का आज हम लोग शुरू करेंगे वीडियो नंबर 12। और ये जो परसेंटेज का चैप्टर चल रहा था उस परसेंटेज का चैप्टर का ये पांचवा नंबर चलेगा। चौथा नंबर हमने लास्ट क्लास कर लिया था, ये पांचवा का चलेगा, पांचवा यानी कि पांचवा में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 66 से लेके 80 नंबर तक के जो सवाल हैं इस किताब के, ये RAILWAY गणित के जो 4000 प्लस एमसीक्यू है, <clears throat> उन सारे क्वेश्चंस को हम लोग फिर से देखेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। जो भी बच्चा इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और कमेंट कीजिए, कुछ ना कुछ कमेंट कीजिए। अगर समझ में आता है तो लाइक कीजिए, समझ नहीं आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं आप, क्योंकि आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आपे सानाम पटुआ कोठेन अरदास मेना जुदी सरीना गे पे रिस्क हक कना से RAILWAY एग्जाम लगी ते पे तैयारी एनखन आपे हो छुटो को पे नोंकान वीडियो को नेल काय तहन पे नोआ वीडियो रे दो आपे उनकान लेटेस्ट जहां तिना गे क्वेश्चंस मेना ओना को दिखाव कना, ओना क्वेश्चंस को बन बनावेया, लेटेस्ट क्वेश्चंस को हुई दाड़ेया उनकान क्वेश्चन जहां आपे बापे बड़ाया ओना नोआ सीरीज रे पे नेल ᱧᱟᱢᱟ और ओका तरीके ते बनाव लेखन लोगन बना कना ओना पे ठीक ᱧᱟᱢᱟ। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का सेशन को। तो पहला क्वेश्चन आज का क्या है दिया हुआ, ये पहला क्वेश्चन, छोटा क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन, क्या लिखा हुआ है एक बार देख लेते हैं। लिखा क्या है, लिखा ये है कि वो संख्या ज्ञात कीजिए जिसका 6 गुना 60 से 6 कम है। आप चाहे तो ऑप्शन से बनाइए, जैसे वैसे संख्या ज्ञात कीजिए जो 6 गुना 60 से 6 कम होगा, 6 गुना 60 से कम होगा। मान लीजिए वो संख्या क्या है, मान लीजिए वो संख्या 6 है, तो 6 का अगर हम 6 गुना करते हैं तो 36 होगा। अब 36 से अगर हम देखें तो 36 जो है 60 से क्या 6 कम है? नहीं, इसका तो ये आंसर नहीं हो सकता। 7 में देखेंगे तो 7 छक 42 हो रहा है, तो जो 42 है वो क्या 60 से 6 कम है? नहीं, ऐसा नहीं है, इसका मतलब ये भी आंसर नहीं है। 8 को देखेंगे, 8 छक 48, यानी कि 48 जो है वो क्या 60 से 6 कम है? नहीं है, इसका मतलब 9 नंबर आंसर उम्मीद है। उम्मीद क्या, भरोसा भी है और गारंटी भी है। यानी कि 9 को अगर हम 6 गुना करेगा तो 54 होगा, और 54 60 से कितना कम है? 6, और यही आपका आंसर है, यानी कि हमारा आंसर क्या हो गया, 9। ये जो 9 है उसको ऐसे नहीं बनाओगे तो ऐसे भी कर सकते हो। मान लीजिए संख्या को x, आपने संख्या को x माना तो इस संख्या का 6 गुना।
साठ से कितना कम है? छः। तो जब इनको सॉल्व करेंगे तो छः एक्स यहाँ लिखोगे आप, और ये इस साइड आएगा, और इस साइड आएगा तो चौवन हो जाएगा, और एक्स का मान आ जाएगा नौ, जो कि हमारे पास आंसर होएगा। एक तरीका ये, एक तरीका वो, बस इतना ही कहना है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं। <clears throat> जहां तक के क्वेश्चन में ना, जो भी क्वेश्चंस है, कहीं पे भी अगर डाउट होता है तो आप एक बार हमको भी क्लियर करा दीजिएगा, ताकि मुझे भी हो सकता है इस सीरीज में कुछ गलतियां मेरे से भी हो सकता है, इंसान से गलतियां होती है, तो फॉलो फॉलो में क्या होता है कि हम लोग होरो बोरो में बहुत सारे क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कहीं पे त्रुटियां होती है, तो आप हमें सुधारो अगर मैं गलती करता हूं, और मैं आपको सुधारूंगा अगर आप गलती करते हो। आप जो नहीं जानते मैं आपको बताऊंगा अगर मैं जानता हूं, और जो आप जानते हो आप हमें करेक्ट कीजिए, ठीक है ना। तो चलिए ये दूसरा क्वेश्चन यानी कि question number 67 number, question number 67, Madan के मासिक वेतन में 60 रुपया की वृद्धि करने पर यह कमल के मासिक वेतन का 50% हो जाता है, तो मदन का वर्तमान मासिक वेतन क्या है? क्या बोला सवाल, एक बार सुन लेते हैं। बोलता है मदन के मासिक मासिक वेतन में 60 रुपया अगर वृद्धि करेंगे तो यह कमल के मासिक वेतन का इतना परसेंट हो जाता है, इतना हो जाता है। तो मदन का वर्तमान मासिक मासिक वेतन क्या है? मतलब इसका जो मासिक वेतन है किसका? मदन का, मतलब एक्स है, और एक्स का मासिक वेतन में अगर 60 बढ़ा देते हैं तो 60 बढ़ाने पर यहाँ पे कमल के मासिक वेतन का 50% हो जाता है। तो कमल का वेतन को मैंने मान लिया के, और उसका कितना परसेंट हो जाता है? 50%। बाबू जब इनको सॉल्व करोगे तो आप एक टेंशन हो जाओगे। क्या टेंशन में पड़ोगे? यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे भी के है, दो वेरिएबल एक समीकरण में है, तो कभी भी जीवन में कोई निकाल नहीं पाएगा। क्यों नहीं निकाल पाएगा? क्योंकि समीकरण एक है और वेरिएबल दो। एक मयान में दो तलवार नहीं हो सकती, उसी तरह एक समीकरण में दो वेरिएबल नहीं हो सकती। अगर वेरिएबल दो है तो दो ही तो समीकरण होना चाहिए। अगर दो तो समीकरण नहीं हुआ तो फिर आप किसी का भी निकाल नहीं सकते, और अगर नम, निकालना चाहते हो तो काल्पनिक वाले निकलेंगे, रियलिटी वाला बिल्कुल नहीं निकल देंगे। इसका मतलब हम इसका आंसर क्या मानेंगे? डाटा अपर्याप्त मानेंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं, और नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है एक बार इनके बारे में भी बात कर लेता हूं। यहाँ 68 नंबर क्वेश्चन, <clears throat> यदि एक भिन्न वाई एक्स सिक्स सेवन हो जाती है, जब उसके अंश में बारह बढ़ाएंगे और हर में दो कम कर देंगे तो मूल मिस भिन्न ज्ञात कीजिए। देखिए कोई भिन्न है एक्स और वाई, डायरेक्ट लिखना है, कोई भिन्न है एक्स और वाई या वाई और एक्स।
अगर इसमें कितना बढ़ाएंगे, बारह, बारह परसेंट, इसका मतलब एक सौ बारह कर देना होगा। और इसमें कितना बढ़ाएंगे, दो परसेंट घटाएंगे, सॉरी दो परसेंट घटाएंगे तो नाइन्टी एट होगा। और तब जाके ये छः और फिर सात हो जाएगा, बस खत्म, छः सात हो जाएगा। तो मूल संख्या तो बता दीजिए, मूल भिन्न तो बता दीजिए, काट दीजिए। कैसे काटे, सात का पहाड़ा, सात एक के सात चौका काट दिया हमने। छः से काट सकते हो, छः एक के छः तो नहीं, आप दो से काटिए तब, इसको दो तिया और यहाँ दो से काटेंगे दो पाँचे और दो छः, ऐसे होगा। और भी काट सकते हैं तो आप बोलेंगे नहीं, तो यहाँ तो काट सकते हैं चार चौदह छप्पन, इसका मतलब y बटा x जो होएगा ये ला नीचे आ जाएगा और तीन बटा चार हो जाएगा और यही आपके पास आंसर है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ गए, छोटा सा कहानी थी, कुछ भी नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता हूं। इस सवाल को भी एक बार देख लेते हैं, एकदम नॉन स्टॉप हमारा होगा भाई, नॉन स्टॉप। जहां पे मुझे लगेगा कि बच्चों में दिक्कत आ सकती है मैं वहां एक्सप्लेन करूंगा with concept, with basic fundamental idea के साथ, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बोलो, किसी को कोई दुख? यदि किसी भिन्न के अंश में अस्सी परसेंट की वृद्धि की जाती है और भिन्न के हर में एक सौ बीस की वृद्धि की जाएगी, अस्सी परसेंट वृद्धि और एक सौ बीस परसेंट वृद्धि, तो परिणामी, परिणामी ऐसे हो जाती है। सीधा कीजिए, मान लीजिए वो संख्या, वो जो भिन्न है x बटा वाई है, इसमें अस्सी वृद्धि होगा मतलब एक सौ अस्सी, और इसमें एक सौ बीस वृद्धि होगा मतलब एक सौ नहीं दो सौ बीस, और तब जाके सात बटा क्या होएगा बाईस, बस हो गया। आप बोलेंगे सर इनको तो काट सकते हो आप आराम से, और इसको तो काट सकते हो आप आराम से, यानी कि x बटा जो y आया वो सात बटा क्या होगा अट्ठारह, और यही आपके पास आंसर होगा। A number answer is the correct. ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, हम आगे की तरफ चलेंगे और आगे मैं क्या बोलना चाहता है एक बार देख लेता हूं। जैसे ये है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, देखो परसेंटेज में टोटल डेढ़ सौ करीब क्वेश्चन सीखेंगे, वही डेढ़ सौ, वन सिक्सटी, सेवेंटी या एट्टी करीब होंगे। वो सीखने के बाद फिर हम लोग, आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कौन कौन सा चैप्टर, मतलब कौन सा आपको चैप्टर पढ़ना है इसके बाद, है ना। जो चैप्टर आप बोलोगे वो चैप्टर करेंगे, लेकिन अगर आप कमेंट करोगे तब, जिसका मेजोरिटी होगा आप वोट दोगे तब, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ता हूं। देखो <clears throat> एक छात्र ने गलती से एक संख्या को पांच बटा दो के बजाय दो बटा पांच से गुना कर दिया, गलती गणना में हुई प्रतिशत त्रुटि बता दीजिए। आप चाहे तो कुछ मान लीजिए, जैसे यहाँ पे दो है नीचे में, यहाँ पे पांच है, तो दो और पांच का एलसीएम दस होता है। तो मान लीजिए कोई संख्या था और वो दस था, किसी ने उसको बोला गया, वो संख्या है ना, संख्या तो था, किसी ने बोला गया कि <clears throat> एक संख्या को पांच बटा दो।
कर दीजिए, मतलब किसी संख्या का पांच बटा दो निकालिए, मतलब इस संख्या का पांच बटा दो निकालने बोला, तो इसका पांच बटा दो मतलब पच्चीस होगा, क्योंकि दो से भाग होगा पांच से गुना होगा, यानी कि ये सही आंसर होना चाहिए था उसका। लेकिन उसने गलती किया, उसके बजाय दो बटा पांच निकाल लिया, यानी कि दो बटा पांच से गुना कर दिया, यानी कि पांच दुगने चार, यानी कि चार हो गया। गलती ये है, सही ये है, गलत ये है, सही ये है, गलत ये है, सही वो है। तो बोला प्लीज मुझे ये बताइए कि प्रतिशत त्रुटि कितना हुआ, प्रतिशत त्रुटि कितना हुआ, <clears throat> और कुछ नहीं बोला है ना। तो आप मुझे एक बात बताओ, प्रतिशत त्रुटि कितना हुआ, तो इसका मतलब पच्चीस था लेकिन चार निकाला, कितना कम निकाला, इक्कीस, यानी कि इक्कीस गलतियां हुआ है। इक्कीस गलती हुआ है तो पच्चीस से गलती हुआ ना, और प्रतिशत के दुनिया में लेके जाएंगे तो पच्चीस चौका चौरासी, यानी कि चौरा पर चौरासी परसेंट त्रुटि हो गया प्रतिशत में। त्रुटि क्या टी, त्रुटि, यही हमारे पास आंसर है। ठीक है, यही आपके पास आंसर है, यही आपके पास आंसर है। उम्मीद करता हूं समझ गए। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और इस क्वेश्चन को एक बार बनाओ बाबू, आप इसको बनाओ और देखो जरा 71 नंबर क्वेश्चन फटाक से बनाओ ताकि आपको भी पता चल जाए कैसे होगा कैसे नहीं। बोलो। चलो, एक विद्यालय में किसी परीक्षा में 60% छात्र सफल हुए, यदि असफल होने वाले छात्रों की संख्या इतना है तो सफल होने वाले छात्रों की संख्या कितना है। सुनिए, परीक्षा में 60% सफल हुए हैं, यानी कि अगर कोई परीक्षा है तो उसमें 100% बच्चे होते हैं, उसमें जो पास वाले हैं वो 60% है, तो फेल वाले कितने होंगे, 40%। तो आप क्यों नहीं डायरेक्ट कर लेते हो? फेल वाले 40 है, लेकिन यहाँ पे बोला फेल वाले तो है वो दो सौ चालीस है, तो पास वाले कितने होंगे, सफल वाले कितने होंगे, ऐसे होंगे। तो ये दो बार में, ये तीन बार में, तो दो बारह बार में और बारह तिया छत्तीस बार में, यानी कि हमारे पास आ गया 360। यही आपके पास आंसर हुआ। इतना नहीं करना चाहते तो ऐसा करो, ये जो 60% लिखा है इसका मतलब होता है तीन बटा पाँच, यानी कि टोटल विद्यार्थी पाँच है, उसमें से तीन लोग पास हुआ है तो फेल दो लोग हुआ है, तो इस दो का मान आपको 240 लिखा है तो तीन का मान आपको चाहिए था। ऐसा भी कर सकते हो। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो।
नेक्स्ट कहानी की तरफ चलते हैं और इस कहानी को भी एक बार देख लेते हैं, इस कहानी को, ठीक है। बताइए जरा क्या होगा इनका, जल्दी से दिमाग लगाइए। बोला सवाल में कि यदि अंजू ने हिंदी में 80 में से 68, गणित में 60 में से छियालीस और विज्ञान में 90 में से 74 और अंग्रेजी में 45 में से 35 अंक प्राप्त किए, तो अंजू ने किस विषय में अधिकतम अंक प्राप्त किए हैं? यानी कि कितने विषय है वो देख लीजिए। एक विषय हिंदी है, एक विषय आपका हिंदी है, और हिंदी में कितना लाया तो आप बोलेंगे 80 में से उसने लाया 68, और प्रतिशत में बदल दीजिए तो पता चल जाएगा कितना परसेंट है। उसी तरह विज्ञान में कितना, साइंस में कितना, तो आप बोल नहीं गणित में पहले कर लेते हैं। तो गणित में कितने हैं, तो गणित में आपको दिखाई दे रहा है 60 में से 46, यानी कि 60 में से क्या होगा 46, और प्रतिशत में बदल दीजिए। उसके बाद क्या बोला गया, साइंस, साइंस में क्या होगा, तो साइंस में होगा नब्बे, चौहत्तर कितना में से, नब्बे में से, इसको भी आप प्रतिशत में बदल दीजिए। और उसके बाद दिया है अंग्रेजी में, अंग्रेजी में कितना है, इंग्लिश, इंग्लिश में तो आप बोलेंगे टोटल 45 है, उसमें से 35 लाया है, और प्रतिशत में बदल दीजिए। और कुछ है नहीं, कितने हैं, एक दो तीन चार, चार विषय में था। अब चार विषय में था तो इसको निकाल लेंगे, थोड़ा लगभग में देख लेंगे जिसका क्या होगा। यहाँ काट दीजिए चार से, यहाँ काट दीजिए पांच से, ठीक है। जो छोटा छोटा है उसको काट दीजिए ऐसे पांच से, इसको काट दीजिए थोड़ा, इसको भी काट दीजिए, और ये आ जाएगा कितना, बीस, ऐसे हो गया। <clears throat> और क्या करना है, अब मल्टीप्लाई करके भाग कर दीजिए या फिर भाग करके मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आप मल्टीप्लाई कीजिए या भाग कर दीजिए, आपकी मर्जी है। क्या है, आपकी मर्जी है। तो फिर सत्रह से इसको काट डालिए ना, और ये पाँच सत्रह पचासी, यानी कि इसने पचासी परसेंट लाया। इसमें क्या होगा, तीन से, तीन से ये काट नहीं सकते तो गुना करके एक बार में भाग कीजिए, पाँच छः तीस और पाँच चारे तेईस बटा में तीन, तो तीन साते इक्कीस, और हमारे पास बचा कितना, ये तो छोटा हो गया, उधर मत जाइए, रहने दीजिए फिलहाल। इनको देखें, <clears throat> ये एक बार जा जाइए, तीन सते इक्कीस बचा कितना बीस, तीन छः अठारह समथिंग। इधर जाइए, इसमें क्या होगा सेवन फोर और फिर जीरो और बटा में नौ, नौ अट्टे बहत्तर, बीस बचा तो नौ दुगने अठारह समथिंग होगा। इधर में जाइए तो इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, तो आप बोलेंगे इसमें गुना करेंगे तो 700 होएगा और बटा में 9 होगा, तो नौ साते तिरसठ। फिर बचा कितना? तो आप बोलेंगे सर तिरसठ है, नौ साते तिरसठ, लेकिन सात बचा मतलब फिर से सत्तर, इसका मतलब सात। आप यहां से देख पा रहे हो लगभग में कहां पे अंजू सबसे ज्यादा लाया, ऐसे बोला होगा सबसे ज्यादा आपको इसी में दिखाई दे रहा है। हिंदी कहाँ है, ये ये मार दीजिए आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, इनके बारे में बात कर लेते हैं, ये तो और आसान है। क्या बोला गया? बोला सचिन गणित में सत्तर परसेंट, विज्ञान में साठ परसेंट प्राप्त करता है, ले, लेकिन मान लीजिए कि दोनों विषय के पूर्णांक समान है, तो सचिन को दोनों विषय में कुल कितने प्रतिशत अंक मिले? अच्छा पूर्णांक समान है तो आप ऐसा कीजिए ना, पहला वाला में सौ तो दूसरा वाला में भी सौ, ऐसे मान सकते हैं। ऐसा नहीं मानते हैं तो कोई बात नहीं, ऐसे भी चल सकता है, अनुपात बना दीजिए, एक अनुपात एक है उसका पूर्णांक, तो कुल मिलाकर कितना हो गया दो। कुल मिलाकर जो पूर्णांक हो गया वो दो हो गया। इस पर कितना परसेंट लाया था गणित में? सत्तर परसेंट। इसमें कितना लाया था? साठ परसेंट। और इसमें कितना लाया था नहीं पता, यानी कि x का मान लाने के लिए कुछ भी नहीं करना है, दोनों को जोड़ के आधा कर देना है, मतलब औसत निकालना है, औसत को ही बोलते हैं, यानी कि सिक्सटी क्या होएंगे फाइव। कुछ भी नहीं करना था, इनको जोड़ के आधा कर देते तब भी आंसर आ सकता था, क्योंकि पूर्णांक यहाँ समान है और दो जन है, इसीलिए आंसर ये हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कहानी की तरफ, इनके बारे में बात कर लेता हूं। इसमें क्या लिखा है, गणित में एक छात्र ने दूसरे सत्र में पहले सत्र से की तुलना में 16 परसेंट अधिक अंक प्राप्त किए। यदि उसे दूसरे सत्र में 87 अंक मिले तो पहले सत्र में उसके अंक क्या थे? दो सत्र है, ए सत्र नाम दे दीजिए और बी सत्र नाम दे दीजिए, ए सत्र और बी सत्र। इससे ये कितना अधिक है? 16 परसेंट। सोलह परसेंट का मतलब होता है सोलह बटा सौ और चार बटा पच्चीस, यानी कि पहला सत्र में पच्चीस रहा होगा तो चार एक में बढ़ेगा, क्योंकि वृद्धि बोला है, अधिक बोला है। एक छात्र ने दूसरे सत्र में पहले सत्र की तुलना में इतना अधिक, पहले सत्र की तुलना में, इसको पहले नाम दे दो अच्छा लगेगा, पहले ये है दूसरा ये है, दूसरे सत्र में पहले सत्र की तुलना में इतना अधिक है, यानी कि दूसरे वाला में ज्यादा होगा। आपको क्वेश्चन में बोला, क्या बोला, दूसरे सत्र में इतना मिला है, यानी कि इसका मान दिया है ट्वेंटी नाइन का, कितना एट्टी सेवन, और हमको बोला पहले सत्र का बताइए तो पच्चीस का चाहिए, तो ये तीन बार में काट सकते हैं आप, और ये पच्चीस तिया पचहत्तर हमारे पास आंसर आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में, जैसे ये।
छोटा छोटा क्वेश्चन, आसान आसान क्वेश्चन ही RAILWAY में पूछता भी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। <clears throat> क्या लिखा है एक बार पढ़ लेते हैं। निम्न तालिका परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों के परिणाम दिखाती है, उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत क्या है? यानी कि छात्रों की संख्या है, पास वाले इतना, फेल वाले इतने, यानी कि कुल मिलाकर कितना है? तो आप बोलेंगे कुल मिलाकर डेढ़ सौ और एक सौ ढाई सौ। ये जो ढाई सौ है उस ढाई सौ में से हमें चाहिए पास होने वाला का प्रतिशत, तो पास होने वाला डेढ़ सौ लोग है, प्रतिशत में बदल देंगे। एक जीरो एक जीरो, पाँच चारे साठ, पाँच चारे साठ, तो हमारे पास कहाँ है वो साठ? यही हमारा आंसर है। <clears throat> ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे ये कितना number, question number 76, question number 76 में क्या लिखा है? रवि और राजेश ने एमटेक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए एक परीक्षा, प्रवेश परीक्षा लिखी। रवि ने राजेश से आठ अंक अधिक प्राप्त किए और उसके अंक उसके अंकों के योग के इतना परसेंट थे। तो रवि और राजेश ने कितने अंक प्राप्त किए बताइए। देखिए दो जन है, एक जन रवि है, एक जन राजेश। एक है रवि और एक है राजेश। अच्छा, यहाँ पे बोला रवि ने राजेश से आठ अंक ज्यादा लाया। रवि ने राजेश से, रवि ज्यादा लाया है राजेश से, तो राजेश का अंक अगर x मानूंगा तो इनका क्या होगा, x plus आठ। यही तो बोलना चाहता है, यही तो बोलना चाहता है। और सवाल में बोला, सवाल में बोला और उसके अंक उसके अंकों के योग के इतना परसेंट थे। किसके? रवि के। रवि के बारे में बात हो रहा है। रवि ने राजेश से आठ अंक अधिक प्राप्त किया और उसके अंक उसके अंकों के योग के इतना थे। इसका मतलब ये जो रवि का बात हो रहा है, इनके जो अंक है रवि और जो राजेश गिवन है उनके योग के कितना परसेंट था? बावन परसेंट। तो आप एक काम कीजिए, यहां आप लिख दीजिए x प्लस एट, यहां लिख दीजिए इन दोनों को जोड़ने के बाद क्या होगा टू एक्स प्लस एट, और उसी का कितना परसेंट है। एक तरीका ये है, एक तरीका ये है, ऐसा नहीं करना था हमें, तो इनको सॉल्व करेंगे, ये इधर मल्टीप्लाई होगा या फिर तेरह से काट दीजिए और चार पच्चीस से काट दीजिए, हो गया। ये मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस एक्स होएगा, दो सौ होएगा, छब्बीस एक्स होगा और तेरह आठ, तो हमारे पास आ, आ गया कितना, तो आपके पास 104 आ गया। हमारे पास क्या बोला गया, इसको इधर लाता हूं तो x लाऊंगा, इसको इधर लाता हूं तो 96 लाऊंगा, यानी कि एक जन का 96 आया, एक ही जगह दिख रहा है, यानी कि यही उम्मीद है हमारा आंसर, यही उम्मीद है आंसर। यानी कि एक जन का 96 है दूसरा का ज़्यादा ही होगा, क्योंकि हमने x इसका माना तो 8 ज़्यादा इनके पास आएगा, तो 8 इसमें जोड़ दिए तो आंसर होगा। एक तरीका ऐसा हो सकता है। दूसरा तरीका का सीन कैसा होता सुनिए। यहाँ पे अकेले है राजीव और वो जो है इन दोनों का बोथ का कितना था, बावन परसेंट। बावन परसेंट का मतलब होता है तेरह बटा पच्चीस। इसका मतलब ये हुआ कि राजीव अकेले का और दोनों का इनके रिश्ता तेरह बटा कितना होगा, पच्चीस। इसका मतलब राजीव का आया होगा तेरह, तो सॉरी सॉरी रवि का तेरह आया होगा तो राजेश का कितना होगा, तो आप बोलेंगे सर बारह। कितना ज्यादा आया होगा इसका, एक, एक का मान आठ है तो एक बार बारह का क्या होगा, छियानब्बे, और एक बार तेरह का क्या होगा तो बोलेंगे एक सौ चार, और यही वो आंसर होते। आगे चला जाए, उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। देखो मैं वो रेशियो के तरीके से भी आपको बताने की कोशिश किया, डायरेक्ट किया, क्योंकि बोथ यहाँ पे बोथ का है, बोथ का पच्चीस है, एक जन का तेरह है तो एक जन का बारह होगा। बारह से तेरह कितना ज़्यादा है, एक, एक का मान आठ है तो बारह का मान कितना है, तेरह का मान कितना है, दोनों का मान आ गया। उम्मीद करता हूं आप समझ गए। नेक्स्ट कहानी की तरफ चलता हूं और नेक्स्ट कहानी में क्या बोला गया, एक बार इनके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है ना। चलो क्या लिखा है देखो आप। <clears throat> दो छात्र परीक्षा प्रवेश परीक्षा के लिए उपस्थित हुए, उनमें से एक ने दूसरे से पंद्रह अंक अधिक प्राप्त किए और उसके अंक उसके अंकों के योग का इतना परसेंट है। ये भी तो सवाल सेम है, जरा बताओ जरा आप खुद है। एक मिनट आपको छोड़ रहा हूं, एक मिनट, उससे ज्यादा नहीं। बता सकते हो बंधु, बता सकते हो? ऐसे होएगा, कुछ भी नहीं है। देखिए बोला है एक ने दूसरे से इतना अधिक लाया, उसके अंक उसके अंकों का, मतलब पहला वाला का बात हो रहा है और दोनों का बात हो रहा है, दोनों, तो दोनों का कितना परसेंट है बोला, अस्सी परसेंट, इसका अस्सी परसेंट, इसका मतलब इसका सौ है तो इसका अस्सी होगा। इसका मतलब रेशियो बनाएंगे तो पाँच और चार होगा, यानी कि एक जन का चार है तो एक जन का एक होगा, तभी तो टोटल पाँच होगा। इन दोनों में कितना ये अधिक लेके आया है, तीन, और इस तीन का मान पंद्रह है। और हमें सवाल में बोला उनमें से प्रत्येक द्वारा प्राप्त अंक बताइए। एक बार चार बराबर तो तीन पाँचे बीस, और एक बार एक बराबर तो तीन पाँच, यही ऑप्शन में है, आपको डी नंबर दिखाई दे रहे हैं। और नहीं तो पहले जैसे कर लो आप, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ टेंशन नहीं है। डायरेक्ट सोच सकते हो, अस्सी परसेंट का मतलब होता है चार बटा पाँच, यानी कि दोनों का है, दोनों का अगर चार है तो उसमें से एक जन का, सॉरी दोनों का पाँच है तो एक जन का चार है, एक जन का चार है तो और एक जन का एक है, दोनों में अंतर तीन है, तीन बराबर पंद्रह अंक। ऐसे हमने किया। उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। इस क्वेश्चन को भी थोड़ा सा देख लो, क्या बोलना चाहता है देख लो। बहुत हम लोग नॉन स्टॉप कर रहे हैं। कक्षा एक्स में तीस छात्रों में से चौबीस प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए और पैंतीस छात्रों की एक अन्य कक्षा वाई में अट्ठाईस प्रथम श्रेणी में पास हुए, तो किस कक्षा में प्रथम श्रेणी वाले छात्रों का प्रतिशत अधिक था? ध्यान दीजिएगा, पहले वाला में तीस लोग थे और चौबीस लोग प्रथम श्रेणी में पास हुए, तो प्रतिशत में कितने पास हुआ होगा? दूसरा श्रेणी मतलब ये एक्स में था और ये वाई वाला कक्षा में है, तो वाई वाला कक्षा में पास कितने हुए? तो बोलेंगे सर आ, अच्छा एक मिनट, उत्तीर्ण हुए पैंतीस छात्रों की एक अन्य कक्षा में, यानी कि पैंतीस छात्रों की एक अन्य कक्षा में अट्ठाईस लोग पास हुए, तो प्रतिशत में कितना होगा? तो ये काट देंगे काट देंगे तो तीन आटे अस्सी हो गया, यानी कि अस्सी परसेंट ए वाला कक्षा में पास हुआ है। इसमें कितना हुआ? तो ये पाँच पाँच सात बार में और सात चार बार में और पाँच बीस बार में और बीस अस्सी बार में, यानी कि इसमें भी अस्सी परसेंट है, यानी कि दोनों समान दिख रहा है हमें, अधिक कम तो बिल्कुल नहीं। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? तीन नंबर, दोनों कक्षाओं में प्रथम श्रेणी प्राप्त करने वाले छात्रों का प्रतिशत समान है, समान है। हो गया, कोई टेंशन वाली बात नहीं। नेक्स्ट कहानी की तरफ चलता हूं और इसमें कैसे बोला गया है, बोला रमेश द्वारा प्राप्त कुल अंकों का अनुमानित प्रतिशत ज्ञात कीजिए जिसने तीन परीक्षा में क्रमशः सौ, एक सौ तीस, एक सौ पचास अधिकतम अंकों के साथ पचास परसेंट, साठ परसेंट और सत्तर परसेंट लेके आया। तीन परीक्षाओं के क्रमशः ऐसा हुआ। अच्छा, कुल प्रतिशत चाहिए हमें, तो आप बहुत सारे तरीके से कर सकते हो। मैं थोड़ा आसान तरीके से करने की कोशिश करूं? हाँ करिए। आपको अधिकतम अंक दे दिया है सौ, एक सौ तीस और फिर एक सौ पचास। अनुपात बना देंगे तो दस होगा, तेरह होगा और कितना होगा, सबको जोड़िए आप। अगर आपने सबको जोड़ा।
तो कितना होएगा यहाँ 28 और 10 38। इसका मतलब इसमें कितना कितना अंक लाया है, इसमें लाया है 50 परसेंट गुना कीजिए, इसमें लाया है 60 परसेंट गुना कीजिए, इसमें लाया है 70 परसेंट गुना कीजिए, और इसमें हमें पता नहीं तो काटिए। आप चाहे तो छोटा छोटा करके काटिए, जैसे मैं 19 दो बार में काटा तो ये 25 में, और ये आपको 30 में काटा, और ये आपको 25 में काटा, यानी कि ये 250 आया, यहाँ तीन तेरह तीन सौ नब्बे आया, और यहाँ पंद्रह पाँचे पचहत्तर में पाँच, और पंद्रह तिया पैंतालीस और सात बावन, और यहाँ पे आ गया उन्नीस एक्स, यानी कि जो एक्स का मान आएगा वो इनको जोड़ेंगे तो पाँच होगा, दो ग्यारह और पाँच सोलह में एक होगा, छः और तीन नौ और दो ग्यारह बटा में कितना उन्नीस। तो इनको सॉल्व करने पर देखिए कितना आ रहा है, आप ऑप्शन में से छांट लीजिएगा। उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप बता दो, सब कोई एक एक ठो आप में से कोई भी होगा इसका आंसर बता सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप समझ रहे हो। चलो आगे बढ़ता हूं। ये तो आसानी से बता सकते हो, कोई टेंशन वाली बात तो बिल्कुल है नहीं, ठीक है। कोई दुख है बताओ जरा, किसी को कोई दुख नहीं है। अगर किसी को कोई दुख नहीं है तो टेंशन किस बात का है। चलिए आगे की बात हम करते हैं। आगे की बात अगर हम करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में चलते हैं, और ये हमारा आज का सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा, लास्ट क्वेश्चन होगा आज के सेशन का, ठीक है ना। छोटे छोटे वीडियो होंगे, पच्चीस पंद्रह पच्चीस क्वेश्चंस होंगे, आराम से आप बना सकते हो। विमल ने फ्रेंच में अस्सी में से सत्तर, बहत्तर अंक लाया, अंग्रेजी में सौ में से इक्यानबे लाया, और सत्तर में से तिरसठ लाया, पचास में से चौवालीस लाया। उसके द्वारा अंकों का कुल प्रतिशत कितना है। जब भी ऐसे बोलता है तो आंख बंद कर लीजिए। टोटल कितना है पूर्णांक उनको जोड़िए, पहले अस्सी था, उसके बाद एक सौ, उसके बाद सत्तर में से बोला, उसके बाद पचास में से, ऊपर में अस्सी में से बहत्तर था, सौ में से इक्यानबे था, और सत्तर में से तिरसठ था, और पचास में से चौवालीस था। और क्या चाहिए हमें प्रतिशत, तो बस प्रतिशत हमारे पास सीन होगा।
सबको जोड़ोगे, ऊपर वाला भी जोड़ो नीचे वाला भी जोड़ो और काटा कटी करो और आपके पास रिजल्ट यहाँ पे दिखाई देंगे, आंसर होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताओगे। मैं उम्मीद इंतजार भी कर रहा हूँ, ठीक है ना, उम्मीद के साथ साथ। चलो तो आज का सेशन में बस इतना ही था। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सीरीज में हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। फिर से मैं कहना चाहता हूँ जितने भी विद्यार्थी हैं आप लोग लाइक करो या फिर डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ, ऐसे वीडियो देखते हो तो लाइक भी किया करो या डिसलाइक करके चले जाना, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वीडियोस तो देखते ही हो। तो आप, मैं उम्मीद करता हूं जितने लोग देखते हैं उतने लोग या तो लाइक बटन में प्रेस करो या डिसलाइक में प्रेस करो। हमको गिनती करना है, जितना व्यूज हुआ उतना डिसलाइक और लाइक का एडिशन होना चाहिए, ठीक है ना। और कमेंट सेक्शन में जरूर कुछ ना कुछ बातें करो। चलिए तब सभी को सगुन जोहार। उम्मीद आइन अब अब पठुआ को जहाँ तिना गे मेना कोआ उनको दो कमेंट पे ताबोन, बापे कमेंट आए इना खानिन बुझावा आपे तो पलेन जपित जपित ते पे बनावेया। चलो ठीक गया, तबे तेहेना वीडियो में इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे आगे 81 से लेकर हम लोग चलेंगे लगभग 95 या 100 नंबर तक के सारे क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक सभी को पढ़, हाँ, सभी को जोहार, पढ़ते रहना, सीखते रहना। चलिए धन्यवाद।